ये चल रहा है टेस्ट Yourself, किसके लिए? तो आने वाला जो एग्जाम है Railway Group D का, उसी के लिए। तो इसमें चल रहा है जीके सामान्य अध्ययन with previous year question. GK सामान्य अध्ययन में आपको सारा चैप्टर देखने को मिलेगा, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इसके बाद साइंस का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे इस वीडियो में। और साथ ही साथ इसमें प्लस पॉइंट ये है कि आपको रेलवे में जो अब तक क्वेश्चन पूछा जा चुका है ग्रुप डी का, वो भी क्वेश्चन इसमें करवाया जाता है। तो दोस्तों सिक्स पार्ट तो हो गया है इसमें अपलोड, जो आपको मेरे प्ले लिस्ट में जाके मिल जाएंगे। टेस्ट Yourself के नाम से ये प्ले लिस्ट बना हुआ है। आज हम लोग करेंगे पार्ट सेवन। तो सबसे पहले नंबर आता है द्वितीय श्रेणी के सियान यान कोच में कुल कितने बर्थ होते हैं, यानी कि बैठने वाले जो होते हैं दोस्तों, सीट की बात, वो कितने होते हैं? क्या सत्तर होते हैं या अस्सी, सेवेंटी वन या फिर सेवेंटी टू या फिर सेवेंटी एट? तो कितने बर्थ होते हैं? तो ये तो आपको पता होगा। तो दोस्तों टोटल सीट होते हैं सेवेंटी टू या सेवेंटी एट, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और अगला नंबर क्वेश्चन की बात करें तो रेल यात्री बीमा योजना कब लागू किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेल यात्री बीमा योजना कब लागू किया गया था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ छियानवे या फिर उन्नीस सौ अंठानवे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे। रेल यात्री बीमा योजना लागू हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन आती है, किसे ब्लू चिप के नाम से जाना जाता है? दक्षिण पूर्व रेलवे को या फिर पूर्व मध्य रेलवे, उत्तर रेलवे या फिर मध्य रेलवे। तो सही ऑप्शन क्या होगा दोस्तों? ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व रेलवे को ब्लू चिप के नाम से भी जाना जाता है। किस रेलवे जोन की लंबाई सबसे अधिक है? अगला नंबर क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन हम रेलवे से करा रहे हैं। किस रेलवे जोन की लंबाई सबसे अधिक है? मध्य रेलवे, दक्षिण रेलवे, उत्तर रेलवे या फिर उत्तरी पश्चिमी रेलवे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तर रेलवे का रेलवे जोन की लंबाई सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में पहली बार रेल का परिचालन किस देश में प्रारंभ हुआ? कहने का मतलब है सबसे पहले वो कौन सा देश है पूरे विश्व में जहां रेल चली थी? यूएसए जिसे अमेरिका भी बोलते हैं, या फिर जर्मनी, इंग्लैंड या फिर फ्रांस। तो इसका सही क्वेश्चन हो जाएगा इंग्लैंड, जिसे हम लोग ब्रिटेन भी अगर देता तो आप वहां भी टिक कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोंकण रेलवे से लाभान्वित राज्य कौन सा है?
अच्छा क्वेश्चन है और जवाब देना है आपको। कोंकण रेलवे से लाभान्वित राज्य कौन कौन है? क्या गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र या फिर क्या तीनों है? तो दोस्तों सही इसका ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर, कोंकण रेलवे से इन तीनों राज्यों को लाभ या फिर आप कह सकते हैं कि फायदा मिल रहा है। दिल्ली मेट्रो रेल किस वर्ष शुरू हुई थी? दिल्ली में जो मेट्रो रेल चल रहा है उसका प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार दो या फिर दो हज़ार पाँच। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दिल्ली मेट्रो रेल प्रारंभ हुआ था दो हज़ार दो ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में रेलवे कर्मचारियों की भर्ती के लिए कितने रेलवे भर्ती बोर्ड बनाए गए हैं? चौदह, अठारह, इक्कीस या फिर छब्बीस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा भारत में रेलवे कर्मचारी के भर्ती के लिए टोटल कुल 21 यानी कि इक्कीस रेलवे भर्ती बोर्ड बनाए गए हैं। आंसर हो जाएगा ए नंबर आईआरसीटीसी। इससे आप हम लोग टिकट भी बुक करते हैं, ये आपको पता होगा, बहुत ही फेमस है आईआरसीटीसी, इससे रेलवे का टिकट बुक होता है। तो इसी का फुल फॉर्म क्या होगा? ऑप्शन देख सकते हैं आप, ये रहा हमारा ऑप्शन। तो इस क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट हम बताते हैं, ये हो जाएगा Indian railway, Indian railway catering and tourism corporation, Indian railway catering and tourism corporation, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में महिलाओं के लिए एकमात्र ट्रेन, भारत में महिलाओं के लिए एकमात्र ट्रेन कहां पर चलाई जा रही है? सिर्फ महिलाएं बैठ सकते हैं उनमें, जेंट्स अलाउड नहीं है। कोलकाता, नई दिल्ली, मद्रास या फिर मुंबई। तो ये इसका क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मुंबई। ये कहाँ चल रही है महिलाओं के लिए स्पेशल ट्रेन? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रेल पहिए और धुरी। दोस्तों भारतीय रेल का जो है पहिए और धुरी का निर्माण कहाँ पे होता है, वो कहाँ पे बन रहा है, किस शहर में? बंगलुरु में, चितरंजन, पेरम्बूर या फिर कपूरथला। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा भारतीय रेल पहिए और धुरी का निर्माण हो रहा है बेंगलोर में। भारतीय रेल कितने डिवीजन में बटे हुए हैं? चलिए इसका आंसर बताइएगा। भारत का जो रेल है दोस्तों वो कितने डिवीजन में बटे हुए हैं? 58, 60, 55 या फिर 69। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा भारतीय रेल बटे हैं 69 डिवीजन में।
इसमें जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं सभी का सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आपको क्वेश्चन को, सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है और दोस्तों मेरे क्वेश्चन पढ़ने के साथ, ऑप्शन देने के साथ ही आपको आंसर भी बता देना है और जो नहीं बन रहा है सिर्फ आपको ध्यान से सुनना है। तो भारत को श्रीलंका से अलग करता है पाक जल संधि, सुंडा जल संधि, डोवर जल संधि या फिर होर्मुज जल संधि। तो भारत और श्रीलंका जो दोस्तों एक अलग अलग देश है, ये दोनों को कौन अलग करता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पाक जल संधि। भारत सबसे लंबी, देखिए पाक आ रहा है यहाँ पर, अगर कोई पाकिस्तानी शब्द दे देता तो दोस्तों पाक जल संधि अगर मार देते हैं तो ये गलत हो जाता है। ये पाक का मतलब पाकिस्तान इससे नहीं रिलेटेड है। ये दोस्तों पाक जल संधि जो है भारत और श्रीलंका को अलग करता है। भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाती है। ये क्वेश्चन हम एक बार और कराए थे इसी सेट में, इस सेट में नहीं पिछले सेट में। भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाती है। भारत का सबसे मतलब लंबा सीमा कौन सा देश के साथ बनता है? ऑप्शन दिया हुआ है चीन के साथ, नेपाल के साथ, भूटान के साथ या फिर बांग्लादेश के साथ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा बांग्लादेश के साथ। और इसी के साथ अगर अगले क्वेश्चन की बात कर ली जाए तो भारत सबसे छोटी स्थलीय सीमा बनाती है नेपाल के साथ, भूटान के साथ, चीन के साथ या फिर अफगानिस अफगानिस्तान के साथ। तो स्थलीय यानी कि सबसे छोटी सीमा बनाता है वो देश है भूटान के साथ। आंसर हो जाएगा बी नंबर। तारे का रंग सूचक होता है उसके ताप का, उसके घनत्व का, उसके द्रव्यमान का या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए नंबर, उसके ताप का। अगला नंबर क्वेश्चन, भारत एवं पाकिस्तान के बीच की सीमा को क्या कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत एवं पाकिस्तान के बीच की जो सीमा है उसे ड्यूरंड रेखा कहा जाता है, मैकमोहन रेखा, रेडक्लिफ रेखा या फिर हिंडनबर्ग रेखा। तो इसे क्या कहा जाता है? तो दोस्तों उसे कहा जाता है रेडक्लिफ रेखा। तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन सा है? मेघालय, मणिपुर, नागालैंड या फिर त्रिपुरा। तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, ये यानी कि ये बांग्लादेश है तो इसके तीनों तरफ से, इस तरफ से भी भारत का राज है, इस तरफ से भी और इस तरफ से, तो वो कौन सा है? भारत का राज है। मतलब कहने का मतलब है ये एक ही राज है जो तीनों तरफ से घिरा हुआ है, देख रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन सा है? भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन सा है? तो इजी क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा श्रीलंका। रेडक्लिफ रेखा का निर्धारण किस वर्ष हुआ था? रेडक्लिफ रेखा जो भारत और पाकिस्तान के बीच की जो रेखा है उसका निर्धारण कब हुआ था? 1940 में, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पचास या फिर उन्नीस सौ चौवन। तो दोस्तों ये उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका निर्धारण हुआ था।
उन्नीस सौ सैंतालीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग दिखाई देता है? पृथ्वी से, अपना पृथ्वी से चंद्रमा का जब हम देखते हैं तो उसका कितना भाग दिखाई देता है? 45 परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट, फिफ्टी सेवन या फिर 65 परसेंट। तो इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 57 परसेंट हम चंद्रमा को देख सकते हैं। कहाँ से? तो अपने पृथ्वी से। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को किस नाम से जाना जाता है? दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को किस नाम से जाना जाता है? गोरे, ब्लैक, सीमा या फिर क्षेत्रफल। तो उसे कहा जाता है गोरे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिग बैंग के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, या फिर आप कह सकते हैं बिग बैंग का सिद्धांत किसने दिया था? कांट ने, ये है लातलास ने, जेम्स जींस ने, जॉर्ज लेमिंटर ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बिग बैंग के सिद्धांत का प्रतिपादक है जॉर्ज लेमिंटर। ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा। दोस्तों भारत और पाकिस्तान तो हम लोग जानते हैं रेड क्लिफ रेखा होगा, चलिए ये तो छटा गया। अब बात आती है भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा को क्या कहते हैं? डूरंड रेखा, मैकमोहन रेखा या फिर 38 समांतर रेखा, अड़तीसवीं समांतर रेखा। तो भारत एवं पाकिस्तान के बीच की जो सीमा रेखा है उसे मैकमोहन रेखा कहा जाता है, याद रहेगा। पृथ्वी की आयु ज्ञात करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? पृथ्वी की आयु ज्ञात करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? कार्बन सी चौदह, यूरेनियम डेटिंग, आसवन, आसवन है, आसवन विधि या इनमें से कोई नहीं। तो ये इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यूरेनियम डेटिंग के द्वारा। आदम का पुल किन दो देशों के बीच स्थित है? भारत एवं म्यांमार, भारत एवं श्रीलंका, भारत एवं नेपाल या फिर लास्ट ऑप्शन है भारत एवं चीन। तो दोस्तों ये स्थित है भारत एवं श्रीलंका के बीच, आदम का पुल भारत एवं श्रीलंका के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर दिन रात बराबर होते हैं तेईस सितंबर को, इक्कीस मार्च या फिर दोनों हो सकता है या फिर सोलह अगस्त। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी नंबर। पृथ्वी पर दिन और रात बराबर हो जाते हैं तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च दोनों को। असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने कब वापस ले लिया था? 1915, 1920, 1922 या फिर 1924 में। तो असहयोग आंदोलन गांधी जी के द्वारा वापस ले लिया गया था 1922 ईस्वी में। अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? यूरी गागरिन, राकेश शर्मा, अलेक्सी लियोनोव या फिर नील आर्मस्ट्रांग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति यूरी गागरिन है। अब कंफ्यूजन होता होगा कि राकेश शर्मा और नील आर्मस्ट्रांग के बारे में। तो दोस्तों ये चंद्रमा पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति थे और राकेश शर्मा जो है ये भारत से, भारत की तरफ से अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति हैं। अगर पूरे अगर समुच्चय पूछा जाए तो यूरी गागरिन ही होगा। शक संवाद कब शुरू किया गया था? ऑप्शन दिया हुआ है, चलिए बताइएगा इसका, इसका, इसका आंसर। शक संवाद कब शुरू हुआ था? तो दोस्तों ये शुरू हुआ था 78 ईस्वी में। गागो, सॉरी, दागो और भूल जाओ के नाम से किस मिसाइल को जाना जाता है? दागो और भूल जाओ किस मिसाइल को कहते हैं? पृथ्वी, अग्नि, अस्त्र या फिर नाग? तो दोस्तों उसे कहते हैं नाग को। ऑप्शन नीचे है। चीन की क्रांति कब हुई थी? तो चीन की क्रांति कब हुई थी? उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ इक्कीस या फिर उन्नीस सौ चौबीस में। तो चीन की क्रांति हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। ऑप्शन हो जाएगा B number. Next question, Prithvi missile का प्रथम परीक्षण कब हुआ था? पृथ्वी जो मिसाइल है भारत का, उसका परीक्षण कब हुआ था सबसे पहले? ऑप्शन दिया हुआ है, देख सकते हैं आप। तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठासी में। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन है? अब महिला की बात की गई, अंतरिक्ष में जाने वाली महिला कौन है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ए नंबर, वेलेंटीना तेरेस्कोवा। पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ इकसठ, पंद्रह सौ छप्पन या फिर पंद्रह सौ छब्बीस या फिर पंद्रह सौ चौदह ईस्वी में। तो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में। प्रथम की बात की गई है तो पंद्रह सौ छब्बीस में। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? भारतीय उपग्रह जो भारत का है उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ सत्तर या फिर क्या उन्नीस सौ पचहत्तर में छोड़ा गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर। आर्यभट्ट छोड़ा गया था उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन सा है? चंद्रमा पर मानव को भेजने वाला प्रथम देश सोवियत संघ, यूएसए, जर्मनी या फिर फ्रांस। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ नवासी या फिर अठारह सौ तेरह में। तो फ्रांस की लड़ाई हुई थी, क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी में।
सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पे स्थित है? त्रिवेंद्रम, ये भारत में है, हैदराबाद, बंगलौर या फिर श्रीहरिकोटा। तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है श्रीहरिकोटा में। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? एक है सतीश धवन और एक है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ है? तो महाराष्ट्र, त्रिवेंद्रम, गुजरात या फिर आंध्र प्रदेश। इसका सही आंसर हो जाएगा विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र स्थित है त्रिवेंद्रम में। सर्वाधिक समय तक अंतरिक्ष में रहने वाला महिला कौन है? ऑप्शन दिया हुआ है डेनिस टिटो, कल्पना चावला, राकेश शर्मा या फिर सुनीता विलियम्स। तो अंतरिक्ष में देखिए राकेश शर्मा तो पहला नंबर पुरुष हो गए, यहाँ पे बात की गई है महिला के, तो आप ऐसे भी छाट सकते हैं। एक क्वेश्चन तो गया, ऑप्शन तो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी, इसका आंसर बताइएगा, सर्वाधिक समय तक अंतरिक्ष में रहने वाले महिला कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा सुनीता विलियम्स। रूस की क्रांति किस वर्ष हुई थी? रूस की जो, रूस में जो क्रांति हुई थी कब हुई थी? उन्नीस सौ ग्यारह, सत्रह सौ नवासी, सत्रह, उन्नीस सौ सत्रह या फिर उन्नीस सौ इक्यावन में। तो ये हुआ था, इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर उन्नीस सौ सत्रह में। भारत का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी पे आपको ध्यान देना है। कानपुर, श्रीनगर, वाराणसी या फिर जयपुर। तो भारत का पेरिस कहते हैं जयपुर शहर को। आंसुओं का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? आंसुओं का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है बाव अल मंडप को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा मस्जिद जामा मस्जिद है, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा मस्जिद क्या है? जामा मस्जिद। वो कौन सा शहर में है? तो वो है दिल्ली में। जामा मस्जिद स्थित है दिल्ली में। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार, गोबी, सहारा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, देखिए थोड़ा सा अगर आप जानते हैं, नॉलेज रखते हैं, तो आप ऐसे भी आंसर को छाट सकते हैं। गोबी एशिया का है और सहारा है ये अफ्रीका का है, तो एक ही तो बचा। अब भारत पूछा तो भारत का एक ही है थार। भारत का सबसे बड़ा गुंबज गोल गुंबज है। भारत का सबसे बड़ा गुंबज कौन सा है? तो गोल गुंबज। तो ठीक उसी टाइप से ये किस शहर में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बीजापुर। गोल गुंबज है बीजापुर में स्थित है, स्थित है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी, श्रीलंका, माले या फिर मालदीव। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से और जनसंख्या की दृष्टि से दोनों का आंसर एक ही होगा, वेटिकन सिटी।
ठीक है, याद रहेगा। मध्यरात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है? इंग्लैंड, जापान, हॉलैंड या फिर नॉर्वे को। तो दिया हुआ है मध्यरात्रि के सूर्य का देश किसे कहते हैं? तो वो कहलाता है नॉर्वे। हजार झीलों की भूमि किसे कहा जाता है? हजार झीलों की भूमि किसे कहा जाता है? थाईलैंड, फिनलैंड, ब्रिटेन या फिर जापान। तो कहते हैं फिनलैंड को हजार झीलों की भूमि। उगते सूर्य का देश फ्रांस, भारत, जापान या फिर दक्षिण कोरिया। तो उगते सूर्य का देश किसे कहते हैं? तो वो कहलाता है जापान। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य भारत की बात की गई है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात ये सभी भारत में है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ए नंबर। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य भारत का उत्तर प्रदेश, यूपी। भारत का सबसे ऊंचा बांध हीराकुंड, भाखड़ा नांगल, टिहरी या फिर नागार्जुन। तो भारत का सबसे ऊंचा जो बांध है उसे कहा जाता है टिहरी बांध। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? विश्व का, पूरे विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो ये है इंडोनेशिया। भारत में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? लेह में, लद्दाख, चेरापूंजी या फिर मासिनराम। तो भारत में सबसे अधिक वर्षा होती है मासिनराम में और सबसे कम वर्षा लेह में होती है। यहाँ पे बर्फबारी ज़्यादा होती है। ये कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है, भारत में है। जनसंख्या की दृष्टि से वही क्वेश्चन जो मैंने बता दिया था आपको, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य, तो इसका आंसर हो जाएगा यूपी, उत्तर प्रदेश। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे आते हैं और वीडियो को देखते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक कीजिए तो भी ठीक है, नहीं करिएगा तो भी ठीक है। सब्सक्राइब करने का करने से ये फ़ायदा होगा कि मेरा वीडियो आप तक आसानी से चल जाएगा। जब भी मैं अपलोड करूँगा तो आपका यूट्यूब जब खोलिएगा तो वहाँ पे शो करेगा। अब अगर आप जो घंटी दाब देते हैं तो मेरा वीडियो आपका नोटिफिकेशन में मैसेज के रूप में जाएगा। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत की, और लास्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा, यमुना, गोदावरी या फिर कावेरी। तो ये है भारत की सबसे लंबी नदी और पवित्र नदी, जिन्हें हम लोग इनके पानी को अपने पूजा के रूप में इस्तेमाल करते हैं और दोस्तों जिसमें नहाने के बाद हम लोग अपने आप को पवित्र मानते हैं। तो ये है गंगा नदी।